नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो India China border के ईस्टर्न सेक्टर में से एक खराब न्यूज सामने आ रही है। चाइना की आर्मी ने पांच लोगों को एब्डक्ट कर लिया है from the Arunachal Pradesh border. And ये खराब तो है ही, लेकिन ये ज़्यादा खराब इसलिए है because ये घटना तब हुई है जब भारत और चाइना के बीच में टेंशन्स लद्दाख में खराब हैं और वहां पर साथ ही में उसको लेकर दोनों देशों के जो डिफेंस मिनिस्टर्स हैं वो बातचीत कर रहे हैं, उस दौरान ये घटना हुई है। इसीलिए ये काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय बन सकता है कि it is possible कि Arunachal Pradesh की तरफ भी चाइना इंकर्जन कर सकती है, चाइना घुसपैठ कर सकती है। जानेंगे यहाँ पूरी स्टोरी को कि एग्जैक्टली क्या हुआ है और आर्मी का क्या मानना है, जिला प्रशासन का क्या मानना है, पुलिस प्रशासन का क्या मानना है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड करना कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जो कि गूगल के प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, इसके थ्रू आप अपनी यूपीएससी की तैयारी को और भी बेहतर कर सकते हैं। आने वाले Prelims के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स लॉन्च किया गया है पास्ट ईयर Prelims की डिस्कशन का, जिसको कि आप लेस देन 15 डेज में ख़त्म कर सकते हैं। सो जल्दी से जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और कोर्स को बाय कीजिए। Right, so as I just told you कि अभी इंडिया और चाइना के बीच में जो सीमा गतिरोध चल रहा है लद्दाख के क्षेत्र में, उसको लेकर आज सुबह की ही टाइम पे इंडिया और चाइना के जो डिफेंस मिनिस्टर्स हैं उन्होंने मीटिंग की थी और यहाँ पर इस मीटिंग में उन्होंने दोनों ही कंट्रीज ने इस चीज़ को कहा है कि we are determined to protect the territorial integrity. Specially अगर हम देखें, राजनाथ सिंह जी ने कहा है कि इंडिया अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को बचाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। इसी बीच अगर आप देखें, कल की बात है जब लद्दाख में हमारे army chief general M M Naravane ये लद्दाख को विजिट करके आए थे और उन्होंने कहा था कि सिचुएशन काफ़ी टेंस है। उस बीच ये घटना होना काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय बन सकती है। So amid the face off between Indian and Chinese armies, the China's PLA has reportedly abducted 5 people from the Upper Subansiri district of Arunachal Pradesh. अगर आप देखें ये वाला मैप है आपके सामने, सो दिस एंटायर बॉर्डर यहां से लेके तवांग से लेकर के यहां तक दिबांग वैली और इवन उसके बाद ये लोअर दिबांग, फिर ये अंजवा, ये सारा का सारा जो बॉर्डर है ये लगता है चाइना के साथ। ठीक है, यहां पर ये अपर सुबनसिरी का जो डिस्ट्रिक्ट है जिसका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर डापोरीजो में है, इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में बॉर्डर के नज़दीक के इलाके में से यहां पर पांच बच्चों को, पांच लड़कों को एब्डक्ट कर लिया गया है। राइट, ये दावा किसने किया? ये बेसिकली ये बताया ट्विटर पे एक ट्वीट के थ्रू निनोंग एरिंग, जो कि फॉर्मर एमपी रह चुके हैं लोकसभा के और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी को बिलोंग करते हैं। राइट, आप देख सकते हैं इनके द्वारा ट्विटर पे बताया गया है।
Five people from Upper Subansiri district of our state Arunachal Pradesh have reportedly been abducted by China's PLA. और साथ ही में इन्होंने ये भी बताया कि few months earlier a similar incident had happened and a befitting reply must be given to PLA and CCP China. So इन्होंने यहाँ पर ये कहा है कि इनको जवाब देना जरूरी है। यहाँ पर इनको ये खबर कहाँ से मिली? सो फेसबुक के थ्रू एक पोस्ट थी by the name of Prakash Ringling. इन्होंने एक पोस्ट डाली थी, my bro Prasad Ringling son of Tako Ringling and other four youth of Nacho circle had been abducted by PLA from Sera 7. So इन्होंने बताया कि India China Border के आसपास मेरे भाई और उसके साथ चार और लड़के थे जिनको कि एब्डक्ट किया गया है। इस पर्टिकुलर पोस्ट का जवाब देते हुए निनॉन एरिंग ने इस चीज़ को ट्विटर पे पोस्ट किया, राइट। अगर आप देखें इसको लेकर पुलिस प्रशासन क्या कहता है, सो पुलिस प्रशासन अपर सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट के जो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस हैं केनी बागरा, उनका कहना है we came to know about this from social media कि पांच लोग एबडक्ट कर लिए गए हैं और ये बिलोंग करते हैं टू दी टगिन कम्युनिटी, ठीक है, और इनकी एबडक्शन हुई है from a jungle near Nacho where they were out hunting. तो हंटिंग करने गए थे और ये नाचो के इलाके में हंटिंग करने गए थे जहां से उनको एबडक्ट किया गया। साथ ही में इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई है, the families of the missing men have not lodged any formal complaint, यानी कि उनके द्वारा कोई फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च नहीं की गई है। एट द सेम टाइम इन्होंने आश्वासन दिया, we are trying to verify the fact and are in touch with the army since there have been past instances of PLA capturing locals from the LAC. इस चीज़ को और ज़्यादा सीरियसली लेते हुए यहाँ पर इन्होंने बताया कि हमने ऑफिसर इंचार्ज जो हैं पुलिस स्टेशन के, जो नाचो पुलिस स्टेशन के ऑफिसर इंचार्ज हैं, उनको इन्फॉर्म कर दिया है और उनको बोल दिया है कि इस पूरे मामले की जांच की जाएगी एंड उसके बाद हमें डिटेल्स शेयर की जाएंगी। सो आपको बता दूं, नाचो का जो इलाका है ये असल में डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर्स डापोरिजो से लगभग 130 किलोमीटर की दूरी पे है। ऑल्सो ये इलाका काफ़ी रिमोट है, as you must be aware. Arunachal Pradesh में मोस्टली जो इलाके हैं वो कोल्ड डेजर्ट की तरह हैं, वहाँ पे बहुत कम आबादी है। नाचो की भी आबादी लगभग 400 लोगों के आसपास की आबादी है। सो यहाँ पर के इलाके से बेसिकली यहाँ पे अबडक्शन हुई है। जो मैं आपसे जिक्र कर रहा था कि कुछ समय पहले भी पीएलए ने ऐसा कैप्चरिंग किया था, उसका प्रूफ है ये आपके सामने, 21 year old abducted by China's PLA from Arunachal Pradesh. ये कहानी है 29 मार्च की। इस टाइम पर भी डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स ने कहा कि जब ये अबडक्शन हुई थी तो उस टाइम पर उस इंसान को चाइना ने लगभग एक महीने के बाद रिलीज कर दिया था after meetings between army officials of the two countries. So basically as you can see China time to time ये करता रहता है। 29 मार्च को हुआ और आज के दिन, आज वाला जो इंसिडेंट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण इसलिए है because ऑलरेडी टेंशन चल रही हैं लद्दाख में और बातचीत चल रही है दोनों देशों के वित्त मंत्री, दोनों देशों के रक्षा मंत्री के बीच में। यहाँ पर आर्मी का क्या कहना है? Army officials said that they have no information about the missing person, so army ने इस चीज़ को अभी तक कंफर्म नहीं किया है। खैर, अगर हम मामले को और देखें तो यहाँ पे कई सारे लोग अपनी टिप्पणी दे रहे हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण टिप्पणी जो है वो दी गई है Arunachal Pradesh स्टूडेंट्स यूनियन के द्वारा। All Arunachal Pradesh students union, इन्होंने कहा कि हम इसको कंडेम करते हैं the repeated incursions by the PLA to create tensions along the LAC. साथ ही में इन्होंने ये भी कहा कि ऐसे टाइम पे जब पूरी दुनिया कोविड नाइन्टीन से जूझ रही है और उसकी वजह से सफ़र कर रही है, चाइना जो है वो एक तरफ वॉर मॉन्गरिंग को रिजॉर्ट कर रहा है और लोगों को मेंटली हरास भी कर रहा है, specially the people who are living along the LAC by their rhetoric and notorious antics. So यहाँ पर इन्होंने भी अपने कमेंट्स को दिया है। फाइनली उन्होंने कहा है कि Arunachal Pradesh और आपसू ये ब्रेव जवान्स के साथ खड़ा है। हम कभी भी इनके या सुख और शांति के खिलाफ किसी तरह का प्रोपेगेंडा या फिर किसी तरह का अभियान नहीं चलाएंगे। However, we strongly urge our army for giving a befitting reply to any misadventures from across the border. So very beautiful thing said by them कि हम आर्मी को रिक्वेस्ट करते हैं कि एक जवाब देना बहुत ही ज़रूरी है। फाइनली मिस्टर एरिंग जो कि एक्स एमपी रह चुके हैं, इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही है that Chinese have again started creating a nuisance. ठीक है कि जो चीज़ इन्होंने लद्दाख में और डोकलाम में कही करी, वही चीज़ अब ये Arunachal Pradesh में करने की कोशिश कर रहे हैं। और अब ये प्रूफ हो चुका है कि वो हमारी एलएसी के अंदर आ चुके हैं। वो भी पहली बार नहीं, सेकेंड टाइम आए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया पहले मार्च में और अब आज के दिन। साथ ही में उन्होंने ये भी कहा कि ये चाइना का तरीका है, they want to divert the attention from Ladakh to Arunachal Pradesh, जिसकी वजह से वो यहाँ पर इंकर्जन कर रहे हैं। ये विषय काफ़ी सीरियस है, इसको लेके मैंने कुछ समय पहले भी एक वीडियो बनाई थी, आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। जुलाई 11 की वीडियो है, किस तरीके से China is grabbing Arunachal land. And mister Ering ने एक बहुत ही अच्छी बात कही है यहाँ पर, और I think ये काफ़ी बड़ा आई ओपनर हो सकता है गवर्नमेंट के लिए, that there is a lot of unguarded land, hundreds of kilometres and it is extremely remote. कि जो प्रॉब्लम लद्दाख में है कि एल ए सी डिलीनेट नहीं की गई है, मैप प्रॉपरली ड्रॉन नहीं है, वही प्रॉब्लम कुछ ना कुछ हद तक अरुणाचल में भी एग्जिस्ट करती है। और ये जो एरिया है जहाँ पे मैप प्रॉपरली ड्रॉ नहीं किया गया है, इस एरिया तक पहुंचने में भी कभी-कभार आपको 15 दिन लग जाते हैं, ये इतना ज़्यादा रिमोट एरिया है। और इस एरिया में गार्डिंग आईटीबीपी और इंडियन आर्मी के द्वारा की जाती है। So it is very very important कि इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन आर्मी जल्दी से जल्दी इस पूरे चीज़ को क्लैरिफाई करे, सो that यहाँ पर सेम प्रॉब्लम ना हो जो ऑलरेडी लद्दाख में चल रही है। With that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay.